सबसे पहले मैं यानी प्रदीप शुक्ल आप सभी लोगों को विश्व पर्यावरण दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। अब मैं बात करता हूं कि आज इस वीडियो में क्या खास है। तो सबसे पहले सेगमेंट में हम बात करेंगे कब से व क्यों विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, इस वर्ष यानी 2021 का थीम क्या है और कैसे ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को आधा किया जा सकता है। तो आइए शुरू करते हैं। World environment day यानी कि विश्व पर्यावरण दिवस मनाए जाने के इतिहास की बात करें तो ये 1972 में स्टॉकहोम सम्मेलन में World environment day का विचार आया था। वह 1974 से ओनली वन अर्थ थीम के साथ इसे मनाया जाने लगा। और पर्यावरण दिवस मनाए जाने का जो मकसद है वो ग्लोबल वार्मिंग व तमाम एनवायरमेंटल इश्यूज़ व ओजोन लेयर डिप्लीशन जैसी समस्याओं को जो है के प्रति जनता को अवेयर करना है या एक मास awareness क्रिएट करना है। अब हम बात करते हैं कि इस वर्ष इसका थीम क्या है। तो इस वर्ष इसका जो थीम है ecosystem restoration, reimagine, recreate, restore और ग्लोबल होस्ट कंट्री पाकिस्तान है। अब बात करते हैं कि आखिर ग्रीन हाउस गैसों का जो एमिशन है, उत्सर्जन है, उसको हाफ यानी आधा कैसे किया जा सकता है। तो नेचर पत्रिका में छपे एक लेख के अनुसार अगर दुनिया में सब लोग प्लांट बेस्ड फूड लें, मतलब शाकाहारी हो जाएं, तो ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन आधा हो जाएगा। विश्व पर्यावरण दिवस हर साल एक नए थीम के साथ मनाया जाता है। आइए इस विश्व पर्यावरण दिवस पे हम ये प्रण लें कि हम कोई भी वृक्ष कटने नहीं देंगे और अगर वृक्ष कट भी गया तो उसके बदले हम कई वृक्ष लगाने की कोशिश ज़रूर करेंगे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगले वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।